अलग अलग जहाँ पे हमारा रिटेल पॉइंट है, होल डे मिल्क बूथ है, तो वहाँ पे हम लोग प्रचुर मात्रा में व्यवस्था रखेंगे। लोगों से आग्रह ये होगा कि लास्ट मोमेंट का इंतज़ार नहीं करें।
makar sankranti आने वाली है और दूध और दही की डिमांड सबसे ज़्यादा रहती है। बिहार में सबसे ज़्यादा बिकने वाला प्रोडक्ट sudha का ही होता है। अभी हम मौजूद है पटना sudha प्लांट में और हमारे साथ है managing director Shri S N Thakur ji. चलिए हम उनसे जानते हैं क्या कुछ खास रहेगा इस बार, क्या कुछ खास रहेगा सर इस बार?
सबसे पहले तो मैं अपने बिहार वासियों को नववर्ष की शुभकामना देता हूँ और आने वाले makar sankranti की भी बहुत बहुत शुभकामना देता हूँ। हर वर्ष हम लोग makar sankranti के अवसर पर विशेष रूप से तैयारी करते हैं और इस वर्ष भी हम लोगों ने पूरी तैयारी कर रखी है। इस वर्ष लगभग 32 लाख लीटर दूध हम लोग पटना और इसके आसपास के शहरों में उपलब्ध करा रहे हैं। इसके साथ साथ हम लोगों का टारगेट 9 लाख केजी दही का है। लगभग 6 टन हम लोग पेड़ा उपलब्ध करा रहे हैं, 7 टन हम लोग तिलकुट उपलब्ध करा रहे हैं। पनीर भी हमारा करीब करीब 25 टन उपलब्ध कराने का टारगेट है। इस अवसर पर कहीं भी कोई दूध की और दही की कमी नहीं रहेगी। प्रचुर मात्रा में हर जगह दही और दूध उपलब्ध रहेगा। हमारा दही एक्सप्रेस जो है वो 2 तारीख से चलेगा और पटना के हर सड़क, हर मार्ग से गुजरेगा और जहां भी आपूर्ति की आवश्यकता होगी इसे उपलब्ध कराया जाएगा। इसके साथ साथ हम लोग 12 तारीख से 14 तारीख तक टैंकर में भी दूध भर के भिन्न भिन्न समय पे भिन्न भिन्न स्थानों पे पटना के उपलब्ध कराएंगे, जहां से हमारे उपभोक्ता आ सकते हैं और लूज मिल्क लेकर वो जा सकते हैं और उसका उपयोग वो दही जमाने के लिए कर सकते हैं। सारी व्यवस्था की देखरेख के लिए हम लोगों ने 8 फ्लाइंग स्क्वाड बनाया है। वो सुबह से लेकर रात तक पटना के हर सड़क से गुजरता रहेगा, हर एरिया से गुजरता रहेगा और जहां भी दही दूध की आवश्यकता होगी उसे तुरंत उपलब्ध कराया जाएगा। इसके साथ साथ भी हम लोगों ने अपने सभी रिटेलर्स को, डिस्ट्रीब्यूटर्स को एक नंबर जारी कर रखा है कि जहां भी कोई आवश्यकता हो, दिक्कत हो, वो तुरंत हमसे संपर्क करें और उसको हम लोग तुरंत रिड्रेस करेंगे। तो हम अपने पटना वासियों को, बिहार वासियों को ये विश्वास दिलाते हैं कि sudha पिछले 40 वर्षों से उनकी सेवा में रहा है और हर स्तर पर हम लोग खरे उतरे हैं। इस वर्ष भी हम लोग इस सेवा में खरे उतरेंगे और अपनी सेवा देंगे। धन्यवाद।
काउंटर्स पे जो भीड़ रहती है सर, उस उसके लिए?
काउंटर पे हमें नहीं लगता है कि भीड़ रहेगी, क्योंकि हम लोग काउंटर के पास में भी विशेष रूप से टेंट लगा के दही की प्रदर्शनी करते हैं। आप देखे होंगे पिछले वर्षों में अलग अलग जहाँ पे हमारा रिटेल पॉइंट है, होल डे मिल्क बूथ है, तो वहाँ पे हम लोग प्रचुर मात्रा में व्यवस्था रखेंगे। लोगों से आग्रह ये होगा कि लास्ट मोमेंट का इंतज़ार नहीं करें, अभी से ही मार्केट में अवेलेबल है। और हमारा दही अगर आप रेफ्रिजरेटेड कंडीशन में रखते हैं तो चार दिन सेल्फ लाइफ है, उसको लेके आप रख सकते हैं और इसका यूज़ कर सकते हैं। तो कहीं भी, भी लास्ट मोमेंट में रश करने की आवश्यकता नहीं है। लास्ट मोमेंट के लिए भी प्रचुर व्यवस्था है, हर जगह हम लोग उसको उपलब्ध कराएंगे।
आ, सर, sudha के तरफ से हर बार कंपटीशन लाया जाता है, तो इस बार रहेगा?
हाँ, दही खाओ इनाम पाओ प्रतियोगिता का आयोजन हम लोग इस वर्ष कर रहे हैं और उसके लिए अठारह जनवरी को हम लोगों ने डेट निर्धारित कर रखा है। इसका रजिस्ट्रेशन चौदह तारीख से होगा, प्रेस रिलीज जा रहा है, उसमें नंबर भी दिया हुआ है। चौदह से लेके सोलह तारीख तक आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। दो वर्गों, तीन वर्गों में इसका रजिस्ट्रेशन होगा, महिला वर्ग, पुरुष वर्ग और सीनियर सिटीजन के लिए भी हो रहा है। तो ये आयोजन होगा, हम लोग यहीं इस डेयरी के कैंपस में इसका आयोजन करेंगे। हम लोग आशा करते हैं कि ये आयोजन बहुत सफल रहेगा।
सर, बहुत सारे जगहों पर जो रिटेल प्राइस रहता है ना sudha का, उससे ज़्यादा लेते हैं लोग, तो उनको कैसे आप बंद कीजिएगा?
उसी के लिए हम लोगों ने पटना शहर के लिए आठ फ्लाइंग स्क्वाड बनाया है और आसपास के शहरों के लिए भी पांच अलग से है।
जी।
तो ये लोग हर समय हर मार्ग से गुजरते रहेंगे, कहीं पे भी इस तरह की कोई समस्या होगा तो उसका हम लोग तुरंत रिड्रेसल करेंगे।
जी जी। तो ये थे हमारे sudha के एमडी एस एन ठाकुर जी, और जैसे कि उन्होंने बताया बहुत पुख्ता इंतज़ाम किया गया है डेयरी प्रोडक्ट को लेके और makar sankranti को लेके, साथ ही साथ जो आयोजन किए हैं कंपटीशन का, उसका भी ये लोग कर रहे हैं। Kajal Sarvesh, Kashish news, Patna.